नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। अजमेर में भाजपा की लोकसभा चुनाव को लेकर हो रही बैठक में अजमेर दक्षिण विधायक व पूर्व मंत्री अनीता भदेल नाराज होकर वहां से रवाना हो गई। इस दौरान डिप्टी सीएम और भाजपा नेताओं ने उन्हें रोकने की भी कोशिश की, लेकिन वे कहते हुए वहां से निकल गई कि अब संगठन से बात करूंगी। दरअसल भाजपा कार्यालय में मंगलवार को अजमेर लोकसभा क्षेत्र की तैयारियों को दोपहर दो बजे बैठक हुई। इसमें प्रभारी दिया कुमारी भी मौजूद थी। मान मनुवार करने के बाद भी पूर्व मंत्री नहीं मानी और बीच बैठक से निकल गई। जानकारी के अनुसार लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर बैठक में चार विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को बुलाया गया था। सभी अपना परिचय दे रहे थे, तभी जिला उपाध्यक्ष घीसू गढ़वाल को देखकर अनीता भदेल गुस्सा हो गई। इस पर विधायक ने मंच पर बैठे प्रभारी बीरम सिंह से कहा कि जब उत्तर विधानसभा क्षेत्र में पार्टी से बगावत और खिलाफत करने वालों पर कार्रवाई हो गई तो फिर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र के बगावत करने वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की गई? अगर हराने वाले ही बैठक में मौजूद रहेंगे तो मेरा क्या काम है? ये कहते हुए पूर्व मंत्री भदेल डिप्टी सीएम के कान में कुछ कहते हुए सभा कक्ष बाहर आ गई। पीछे से उन्हें रोकने के लिए भाजपा नेता शत्रुघ्न गौतम ने आवाज भी लगाई, लेकिन वे नाराज होकर वहां से रवाना हो गई। इसी दौरान मीडिया कर्मियों ने उनसे नाराजगी का कारण पूछा तो उन्होंने कहा कि वह अपनी बात संगठन स्तर पर रखेगी। माना जा रहा है कि नाराजगी का कारण चुनाव में अनीता बघेल के खिलाफ खिलाफत है। इसके अलावा सरकार गठन के समय अनीता भदेल की मंत्रिमंडल में अपेक्षा भी नाराजगी का कारण माना जा रहा है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।